किसान आंदोलन ना अब बट सा गया है, वो बात बची नहीं है। किसान नेताओं के आजकल अलग-अलग बयान आ रहे हैं।
दो अक्टूबर तक का टाइम सरकार को दिया है।
देखिए, वो बड़ा कंफ्यूज करने वाला बयान है, ये तो व्यक्ति का बयान है, किसान मोर्चे का बयान थोड़ा ही है।
क्या इन बयानों से आएगी किसान आंदोलन में फूट? क्या गांधी जयंती की डेडलाइन पर बढ़ चुका है किसान मोर्चा? जो किसान मोर्चा सरकार के खिलाफ दिल्ली के बॉर्डर पर करीब दो महीने से डटा हुआ है, अब उस मोर्चे में दरार की बातें उठ रही हैं। वजह किसान नेताओं के बयान में अंतर। क्या अब टूट जाएगा किसान आंदोलन? इसी पर बात करेंगे आज की इस वीडियो में। किसान नेताओं के बीच नया विवाद गांधी जयंती की एक डेडलाइन को लेकर हुआ है, जिसका ऐलान Rakesh Tikait पिछले कुछ दिनों से हर मंच से कर रहे हैं।
यह आंदोलन लंबा चलेगा, अभी दो अक्टूबर तक का टाइम सरकार को दिया है।
कुछ ऐसा ही बयान टिकैत ने 6 फरवरी को Ghazipur में भी दिया था, जो संयुक्त किसान मोर्चा के दूसरे नेताओं के लिए झुंझुलाहट की वजह बन गया। एक बात तो साफ है कि दो महीने तक किसान आंदोलन जो इतना सफल रहा, उसका एक कारण ये भी था कि इस आंदोलन का कोई चेहरा नहीं था। किसी भी एक चेहरे पर सारे कैमरे आकर नहीं रुकते थे, बल्कि मीडिया के कैमरे आकर रुक रहे थे बॉर्डर पर बैठे किसानों के चेहरे पर। लेकिन 26 जनवरी को हुई हिंसा और उसके बाद Rakesh Tikait का मीडिया के कैमरों के आगे भावुक होने से सारा सेंटर ऑफ अट्रैक्शन पूरे आंदोलन का आ गया एक आदमी पर, यानी Rakesh Tikait. लाल किला हिंसा के बाद टिकैत के आंसुओं ने उन्हें पहले से बड़ा किसान नेता बना दिया और माना जा रहा है कि इससे संयुक्त किसान मोर्चा के बाकी चेहरे धुंधले पड़ते जा रहे हैं और धीरे-धीरे महापंचायतों के मंच भी अलग-अलग सजने लगे हैं। इसी कड़ी में संयुक्त किसान मोर्चा एक तरफ जहां यूपी के मुरादाबाद में महापंचायत कर रहा है, तो इससे अलग Rakesh Tikait हरियाणा के बहादुरगढ़ में महापंचायत को संबोधित करेंगे, इसलिए भी टूट के कयास लगाए जा रहे हैं।
वो बड़ा कंफ्यूज करने वाला बयान है, उन्होंने क्यों बोल दिया, किस मूड से बोल दिया, उन्होंने मजाक कर दिया या क्या कर दिया, उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन आंदोलन जो है वो संयुक्त किसान मोर्चे का आंदोलन है, किसी व्यक्ति का आंदोलन नहीं है। व्यक्ति के बयान को इतनी अहमियत नहीं देनी चाहिए।
अब अलग-अलग जगह अलग-अलग वक्त पर महापंचायत करने से सवाल तो काफी उठ रहे हैं और इससे कई लोग अनुमान भी लगा रहे हैं कि अब किसान नेताओं में आपस में ही फूट आ गई है। फॉर एग्जाम्पल, दिल्ली से सटे हरियाणा के जिस बहादुरगढ़ में Rakesh Tikait आज महापंचायत कर रहे हैं, कल वहीं संयुक्त किसान मोर्चा महापंचायत करेगा। अब सवाल तो उठने लाजमी है कि एक मकसद, मुद्दा एक, लेकिन 24 घंटे के भीतर मंच दो क्यों? इस सवाल का जवाब भी अब संयुक्त किसान मोर्चा को ही देना चाहिए, ताकि आंदोलन का समर्थन कर रहे किसानों में भरोसे का संकट पैदा ना हो, क्योंकि लाल किले की हिंसा के बाद किसानों पर सवाल भी उठे हैं और खुद पीएम modi आगाह कर चुके हैं। बाकी शोहरत और टीवी चैनलों पर आना किस नेता को पसंद नहीं होगा, अखबार की सुर्खियां बनना किस नेता को पसंद नहीं होगा। सीधे शब्दों में कहूं तो दो महीने से चल रहे आंदोलन का अचानक एक ही नेता चेहरा बन जाए तो बाकियों को मिर्ची लगना तो मानव सभ्यता के अनुसार नॉर्मल ही है। अब ऑफिस में सोचिए, आपको मेहनत करने के बाद भी प्रमोशन ना मिले और आप ही का दूसरा साथी अचानक आप ही का बॉस बन जाए तो दिल के किसी न किसी कोने में दर्द तो उठेगा ही। बाकी इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय है हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।